नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube channel gk with rk में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग INDIA GK के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखने वाले हैं जो आगामी आपके परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दोस्तों, इसमें ऐसे प्रश्न को सेलेक्ट किया गया है जो बार-बार प्रश्न पूछे गए हैं किसी न किसी परीक्षा में। आप समझ लीजिए कि एक क्वेश्चन को तीन तीन चार चार बार रिपीट करके पूछा गया है अलग-अलग प्रतियोगिता प्रतियोगिता परीक्षाओं में। तो दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, हो सकता है कि अगला आपके जो परीक्षा है उसमें ये प्रश्न आ सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को gk with rk को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें इस तरह के वीडियो आते रहते हैं। तो दोस्तों, चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं प्रश्न पहला से। तो दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न यहाँ पर है, बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन या फिर आप इसको कह सकते हैं प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो देखिए दोस्तों, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन या प्रथम उपदेश जो इन्होंने दिया था वो दिया था सारनाथ में। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। दोस्तों, इससे संबंधित आपको दो प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले ये आपको ये पूछा जा सकता है कि गौतम बुद्ध ने जो प्रथम उपदेश दिए थे वो किस भाषा में दिए थे? तो गौतम बुद्ध ने जो उपदेश दिए थे वो पाली भाषा में दिए थे। और इन्होंने जो प्रथम बार जो अपना प्रवचन किया ये बुद्ध धर्म में क्या कहलाया? तो ये देखिए कहलाया धर्म चक्र परिवर्तन। तो ये आपको ये प्रश्न पूछा जा सकता है, दोनों को आप इसे रिलेट करके आज जरूर रख लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इंडिका किसने लिखी? इंडिका एक किताब का नाम है, तो इसके लिखने वाले जो व्यक्ति हैं वो कौन है? सही उत्तर है ऑप्शन बी मेगास्थनीज। देखिए इंडिका पुस्तक में इसमें, इसमें क्या जो है सो दर्शाया गया है, क्या दिखाया गया है, तो आपको बता दें कि इसमें मौर्य, मौर्य का जो युग चल रहा था उस टाइम जो मौर्ययुगीन काल जो था उसके समय में जो समाज में एवं प्रशासन के विषय में जो भी हो रही थी उसके बारे में इसमें जानकारी मिलती है इंडिका पुस्तक में। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? तो देखिए गुप्त काल में सर्वाधिक जो धातु के सिक्के जारी किए गए थे वो था सोना। ऑप्शन ये यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, गोल गुम्बज कहाँ स्थित है? तो देखिए गोल गुम्बज जो है कहाँ स्थित है? सही उत्तर है ऑप्शन डी बीजापुर। बीजापुर में स्थित है गोल गुम्बज। ठीक है, आप इसको भी जरूर याद कर रख लीजिएगा। और देखिए बीजापुर कहाँ पर पड़ता है? तो बीजापुर कर्नाटक राज्य में पड़ता है। और इसको किसने बनाया था, किसने निर्माण इसका किया था? तो देखिए बहमन शासक एक थे आदिल, आदिल शाह द्वितीय ने इसका निर्माण करवाया था। तो आप इसको भी याद रख लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कन्नौज का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? तो देखिए कन्नौज का जो युद्ध था इसको बिलग्राम युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। तो किस वर्ष में लड़ा गया था? तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन ये है 1540 ईस्वी में इसको लड़ा गया था। किनके किनके बीच में लड़ा गया था? तो देखिए शेर खां एवं हुमायूं के बीच में लड़ा गया था, जिसमें शेर खां इसमें विजयी हुआ था और हुमायूं जो है चुन इसको हार गया था। और हारने के बाद क्या है, शेर खां के द्वारा इसको देश से निकाल दिया गया था और ये दर बदर भटकते रहे थे।
तो चलिए ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया हमारा कि कन्नौज का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? 1540 ईस्वी में हुमायूं एवं शेर खान के बीच लड़ा गया था। अगला प्रश्न हमारा है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा चीन के साथ लगती है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। इस तरह से आपको चुका के प्रश्न पूछा जा सकता है, किसी भी जिले से, किसी भी स्टेट से रिलेटेड आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन ये है किन्नौर। किन्नौर जो जिला है हिमाचल प्रदेश का, ये जो है चीन के सीमा के साथ इसकी सीमा लगती है। अगला प्रश्न की ओर देखते हैं, भारत की तटरेखा की जो लंबाई है वो कितनी है? तो देखिए भारत की तटरेखा की जो लंबाई है वो है 7516 किलोमीटर। ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पर ऑप्शन सी सही है 7500, लेकिन यदि आपको एग्जैक्ट फिगर आपको पता करना है तो देखिए पाँच सात हज़ार पाँच सौ सोलह इसका जो है सो तटीय रेखा की सीमा है, ठीक है, आप इसको जरूर ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो देखिए भारत में जो ऊर्जा का जो मुख्य स्रोत है वो है तापीय, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। देखिए 2013 की आंकड़े के अनुसार यदि हम बात करें तो भारत में 2013 में जो है सो ताप विद्युत का जो योगदान था वो था 68.19%, ठीक है, आप इसको जरूर याद रख लीजिएगा। और जल विद्युत का जो आंकड़ा था वो था 17.39% और परमाणु का जो परमाणु का जो था वो था दो दशमलव जीरो आठ प्रतिशत और अन्य का था बारह दशमलव तीन दो प्रतिशत। तो इसका आंकड़ा था 2013 के हिसाब से। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। भारतवर्ष की सबसे बड़ी सिंचाई नहर का नाम क्या है? तो भारतवर्ष की जो सबसे बड़ी सिंचाई का जो नहर का जो नाम है वो है इंदिरा गांधी नहर, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल का के नाम का अर्थ वज्रपात स्थल है? तो देखिए भारत में एक ऐसा शहर है जिसका नाम जो रखा गया है पर्वतीय स्थल है, जिसका नाम का अर्थ अर्थ जो होता है वज्रपात होता है। तो इस देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दार्जिलिंग। और ये दार्जिलिंग शहर जो है कहाँ स्थित है? तो ये पश्चिम बंगाल में स्थित है, तो आप इसको भी जरूर याद रख लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? तो देखिए संविधान में जो संशोधन किया गया था तो कौन सा संशोधन है इसमें चार ऑप्शन में से जिसको मिनी संविधान के नाम से भी जाना जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन सी बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। उन्नीस सौ छिहत्तर में अधिनियम पारित किया गया था जो बयालीसवां संविधान संशोधन था, जिसको मिनी संविधान के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, संविधान का अनुच्छेद 370 किस राज्य पर लागू होता है? दोस्तों आपको बता दें कि 370 जो अनुच्छेद है ये जम्मू और कश्मीर राज्य से बिलोंग करता था, वहाँ पे ये लागू होता था, लेकिन मोदी सरकार ने धारा 370 अनुच्छेद 370 और 35 ए को हटा दिया है और अब ये किसी राज्य से जो है सो नहीं लगता है। और इसका सही उत्तर इस ऑप्शन के हिसाब से क्या था? जम्मू और कश्मीर राज्य, लेकिन अनुच्छेद 370 अब वहाँ से हट चुका है।
अगला प्रश्न हमारा है, हर्षचरित के लेखक कौन थे? तो देखिए हर्षचरित जो पुस्तक लिखा गया था वो लिखा गया था बाणभट्ट के द्वारा। ऑप्शन ये यहाँ पर सही उत्तर है। किनके द्वारा? बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था हर्षचरित्र। अगला प्रश्न हमारा है, भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको जानना भी चाहिए। तो देखिए भारत का जो प्रथम मुगल बादशाह था वो था बाबर। ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। देखिए बाबर का भी एक अलग कहानी है। बाबर ने 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोदी से युद्ध किया था और इब्राहिम लोदी को हरा करके ये राजगद्दी पर कब्जा कर लिए थे। कब? 1526 ईस्वी में। तो इसलिए इसको कहा जा सकता है भारत का प्रथम मुगल बादशाह, जो मुगल व्यक्ति था जिन्होंने लोदी वंश को, इब्राहिम लोदी को हराया था बाबर ने 1526 ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारा है, संघ राज्य क्षेत्र पुडुचेरी की सीमा किसके साथ नहीं लगती है?
सही उत्तर है ऑप्शन ए कर्नाटक। देखिए संघ राज्य क्षेत्र पुडुचेरी की सीमा कर्नाटक राज्य के साथ नहीं लगती है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? तो शिव समुद्रम जलप्रपात जो है वो किस नदी के ऊपर है, ऐसा प्रश्न पूछा जा रहा है। सही उत्तर है ऑप्शन सी कावेरी नदी के ऊपर। शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी के ऊपर है। अगला प्रश्न हमारा है, सरसों के बीज का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो देखिए सरसों के बीज का सबसे अधिक जो उत्पादन करने वाला राज्य है वो है राजस्थान। ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो देखिए नालंदा विश्वविद्यालय बहुत ही फेमस है और ये प्राचीन विश्वविद्यालय है और ये जो विश्वविद्यालय जो स्थित है वो है बिहार राज्य में। ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, बिहार के नालंदा राज्य में, नालंदा जिला में। अगला प्रश्न हमारा यहाँ पे है, 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था? तो देखिए दोस्तों इसके बारे में हमने भी कुछ ही देर पहले आपको बताया है कि 1540 ईस्वी में कन्नौज का युद्ध हुआ था, जिसको बिलग्राम युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, और उसमें शेर खान ने हुमायूं को पराजित किया था और हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था। तो 1540 में कौन युद्ध हुआ था? कन्नौज युद्ध हुआ था। तो आपको याद रखना है कन्नौज या फिर बिलग्राम के नाम से भी पूछा जा सकता है, तो इसको बहुत आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों इस वीडियो का जो अंतिम प्रश्न हमारा है, किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और भारत राज्य की भारतीय कौन सी राज्य है जिसकी तटरेखा सबसे अधिक लंबी है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य की जो तटरेखा है सबसे लंबी है भारत में। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए अगला वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। थैंक यू, मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।